जैने दोस्तों मेरे ना मैं अतुलोर स्वागत है अपने डिप चैनल अतुल्टेक बजार में दोस्तों फाइनली रियल्मी 11 प्रो इंडिया के अंदर लाँच हो चुका है रियल्मी 10 प्रो का ये अपगेड़ वर्जन है इंफेक्ट कापी बड़ा अपडेट इसमें आपको देखने को मिलता है पीछे की तरह पकर आप देखो कि तो काफी ज्यादा प्रीमियम डिजाइन आपको देखने को मिलता है फर्स्टेम रियल्मी ने इस तरह का सर्कल कैमरा लेयाओट प्रोइट किया है पर पास इसका ASTAL Black Variant एवलेवल है इसके अलावा Sunrise Bag और Oasis Green Variant पी एवलेबल है जो कि और भी ज्यादा प्रीमियम दिखता है उसमें प्रीमियम वेगन लेदर डिजाइन प्रोइट किया है पर पिछले 7 देस से कंटिनूसली हम यूज करें इस वीडियो में आपको इस डिवाइस के रिगार्डिंग A to Z जानकरी मिल जाएगी 10 Pro से अगर कंपेर करें तो काफी बड़ा यहां पर अपग्रेट देखने को मिलता है काफी अच्छा प्रीमियम बेक डिजाइन और कैमरा लेओड आप देसकते हो सरकल वाला देखने को मिलता है इवन दुस्तों अगर डिस्प्ले देखे तो आपको कर्ड डिस्प्ले देखने को मिलता है Realme 10 Pro में आपको 33W fast charging मिलती थी इसमें काफी बड़ा upgrade आपको मिलता है 67W की fast charging मिलती इसका charging test भी हमने किया है काफी fast ये charging कर देता है इसके लागा दोस्तों और भी बहुत सारे premium features इस mobile में फर फर के पड़े हुए हैं यहाँ पे आपको camera जो है यहाँ पर जोस्तों इस device में आपको सारे वो mostly features परेवाले मिल जाते हैं जो की Realme 11 Pro Plus में मिलते हैं जैसे कि आप देख सकते हो design दोनों का ही same है display यहाँ पर quality दोनों में ही same रखी गई है और यहाँ पर प्रोसेसर है dimensity 7050 वाला दोनों ही device में आपको same मिलता है जो सबसे बड़ा major difference है Realme 11 Pro में आपको 100 megapixel OIS camera मिलता है जबकि 11 Pro Plus में 200 megapixel OIS camera मिलता है और इसमें आपको 67 watt की fast charging मिलती है जबकि Realme 11 Pro Plus में आपको 100 watt की fast charging मिलती है यह पिट इस बार काफी अच्छा मिलता है क्योंकि अगर आपका budget थोड़ा सा काम है तो आप 11 Pro के साथ में जा सकते है इस device से पिछले 7 days में में काफी सारे टेस्ट किया है इसका performance कैसा है बैटरी backup कैसा है यहाँ पे camera कैसे वर्ट करता है इसका gaming test इसका charging test इसमें कौन कौन से features मिल जाते है सब कुछ A to Z आपको इस वीडियो में मिल जाएगा वीडियो थोड़ा सा नंबा हो सकता है टाइम इस टैम ने वीडियो में प्रवाइड कर दिया जरू से आप उसका यूज करेगा तो दोस्तो चैनल पे लिए हो सब्सक्राइब जरू से करेज़ेगा सबसे बहले यहां पर मिनुवल बुक मिल जाती है वारेंटी वन येर की है सिम एजेक्टर टूल मिल जाता है एंड मोड़ी तगड़ी टाइप सी चारजिंग केबल मिल जाती है चारज़र आप यहां पर देख सकते हो नीची की तरब आप देख सकते हो रियल्मी की ब्रैंडिंग आपको मिलती है पहली बार रियल्मी ने इस तरह की कैमरा डिजाइन प्रवाइड की है जो की काफी ज़्यदा प्रीमियम लगती है इसके अंदर 100 मेगा पिक्सल का हार्डवेर बेज ओवाइस कैमरा प्रवाइड किया है सेगेंड डी जो कैमरा है वो 2 मेगा पिक्सल का ब्लेक और वाइड कैमरा है जो की पोड़ेट फोड़ोग्राफिक के काम आता है इसका बेग पॉलिक और बेंड का बना हुआ है जो की टेक्शर मेट फिनिच डिजाइन के साथ में आता है फिंगर पिंट इसमें दूर दूर तक नहीं पड़ते है लॉंग टर्म अगर आप यूज़ करते हो तो इसका बैक एज़ इस ही रहेगा यहां पर दूस्तों जो इन हैं फिलिंग है वो काफी ज़्यादा जबदस्त है इस मोबाइल का जो ठीकने से है वो 8.2 mm है और वेट 185 ग्रैम का है फिजिकली और वी के बारे में बात करें तो राइट साइड में पार अनॉप बटन और वॉल्म रगस की मिल जाते हैं इसमें आपको मेमोरी कार्ड का सपोर्ट नहीं मिलता है यहां पर दो 5G सिम या फिर दो 4G सिम आप एड़े टाइम यूज़ कर सकते हो सिम ट्रे में रबराइस कोटिंग मिलती है जिससे की डस्ट और वाटर एजली अंदर नहीं जा पाते हैं जो की काभी अच्छी बात है अब आ जाते हैं दुस्तों डिस्प्ले पे जो कि इस मोबाइल की सबसे बड़ी यूए स्पेस मोबाइल में 6.7 इंचेस का पंच होल्ड कर्ड ओएलेट डिस्प्ले मिलता है जो की 120 हर्ट रिफ्रेस्ट के साथ में आता है यह एक 10 बिट डिस्प्ले है जो की 915 निट्स प्राइटनेस के साथ में आता है और इसमें आपको 2160 हर्ट PW डीमिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है इसप्ले 2.33 mm अल्टर नेरो चिन के साथ में आता है बेजल साथ देख सकते हो काफ़ ज़्यदा सेमेंटरिक है इसमें स्क्रीन प्रोटेक्टर पहले से ही लगा मिलता है अगर ग्लास प्रोटेक्शन के बारे में बात करें तो 0.65 mm का इसमें ड्रैगन टेल ग्लास यूस किय गया है जो की एंटी ड्रॉप टेस्ट को पास करता है और अल दूस्तों जो बैक डिजाइन है और जो डिस्प्ले है वो सूपर प्रीमियम क्वालिटी का प्रोवाइड किया गया है बात कर लें OS और UI के तो इसमें आपको Realme UI 4.0 के साथ Android 13 का स्टेबल अब्रेट आपड़ बॉक्स मिलता है हमारे पास यहां पर 12GB वेरियंट है अगर इसमें टैप करोगे तो यहां पर दिख सकते हो 12GB वर्चुल रेम का सपोर्ट इसमें मिलता है मतलब 12 प्लस 12 24 GB अप तू यहां पर रेम आप इंक्रीज कर सकते हो आवर के लिए डिमेंसिटी 7050 5G चिपसेट प्रवाइड किया गया है जो कि एक उक्टाइक और प्रोसेसर एक 6 सेनम प्रोसेसर है और गेमिंग मल्टिटास्किंग जैसे काम यह आसा नहीं सेका सकता है इस मोबाइल में 5000 एमेज की बैटरी मिल जाती है जिसको चार्ज करने क पॉर्डर से वेट है तो भी यहाँ पर कोई दिकत नहीं जाएगी इसका सेंसर कुक्ली रिस्पॉंस करता है फड़ा वड़सी यूई के बारे में बात कर लेते हैं रियल भी यूई 4.5 जो स्टेइबल अपडेट मिलता है कुछ इस तरह से नोडिफिकेशन पैनल मिल जाता करने पर यहाँ पर गूगल फीट का सपोर्ट आपको मिलता है साधी में दोस्तों यहाँ पर लाज आइकॉन वाला सपोर्ट भी मिल जाता जो कि रियल मीव 4.5 का बेस्ट फीचर है सेल्प का ऑप्शन भी मिलता है जिसमें वेरियस विजेट यहाँ पर आप होम स्क्रीन के अंदर ला सकते हो यह काफ़ ज़्यादा प्रीमियम लगता है एक चीज जो अच्छी नहीं लगी कि वह दोस्तों गूगल डायलर यहाँ पर हम ओडायलर इंस्टॉल करके चेक करेंगे कि यह वर्क करता है नहीं और जल्द ही इसके रिगार्डिंग एक वीडियो लेके आए और फुली अच्छे तरीके से आपका एप डॉर्क करने लगेगा होट एप होट गेम जिससे ब्लोट वैर आपको मिलते हैं जिससे आप एजली तरीके से हड़ा सकते हो एप मॉर्केट में आपको चले जाना है मी में और यहां पर दूस्तों आप होट एप और होट गेम को इससे आफ कर देना है जैसे आप इससे आफ कर दोगे यह मॉबैल से डिरेक्ली हट जाएंगे और भी बहुत सारी ब्लोट वैर को हटाने के लिए हमने वीडियो बना है डिस्क्रिशन बाक्स में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी यूई की साथ और भी इंस्टॉल एप आप आपको मिल जाएगी जिससे आप इजली तरीके से अंस्टॉल कर सकते हो इस तरह से आपको इससे अंस्टॉल कर देना है इसके बाद आपको जो हमने प्रोसेस बताए इससे सारी जो यूई है वो क्लीन हो जाएगी तो यहां पर ब्लूट वेर दिये हुए हैं बट ऐसा नही कि पर्मानिटल यह आप इसे पर्मानिटल तरह के से अंस्टॉल कर सकते हो खड़ा सकते हो इसस्टम एप के नए वर्जन मिल जाते हैं जैसे कि वैदर एप थीम एप यहां पे दूस्तों आपको बहुत सारी लेटेस्ट टीम फ्री में मिल जाती है साथ ही में आप चो फोन म kis Certain के सारा अप्शन जो किишь Realmevov 4.0 प्रीमियम मोबायल में मिलते इस सारे फीचाश को इस मोबायल में मिल जाते है टे सारे अपिर वाल पेपर वहल्रा सपोर्ट भी मिलता है जिसे इस वीडियो में cover हम नहीं कर सकते वीडियो ज्यादा लंब हो जाएगा बहुत जल्दी हम tips and trick का वीडियो बनाएंगे जिसमें सारे features के cover करे जाएंगे अफ़र आफ़र से बात कर लेते हैं YouTube वीडियो quality की है अगर हम advanced setting में जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो 2160 60 HDR का option मिलता है यह काफी अच्छा resolution है दोस्तों यहाँ पर आपको 4K वीडियो का support मिलता है इसके साथ ही दोस्तों symmetric bezels आपको मिलते है 6.7 inches का OLA display मिलता है और आल भी autumn's का support मिलता है तो overall दोस्तों यहाँ पर YouTube वीडियो या फिर वीडियो को या मुवी देख रहे हो तो यहाँ पर overall जो experience काफी बहतर मिलता है इस तरह से अगर हम mobile को tilt करते हैं तो यहाँ पर color faded नहीं होते है साथ ही में इसमें hyper vision mode का support मिलता है जैसे ही आप इसे on करते हो color काफी ज़्यदा bright हो जाते हैं काफी ज़्यदा vivid हो जाते हैं और जो experience है वीडियो देखने का वो काफी ज़्यदा extreme हो जाता है mobile 950 nits brightness के साथ में आता है इसलिए day lighting condition में visibility में कोई भी दिक्कत नहीं है यहाँ पर दिख सकते हो visibility काफी ज़्यदा bright है जाते हैं अब sound quality में हमने आपको पहले ही बताया है कि इसमें dual stereo speaker का support top and bottom में मिलता है जाती में दूस्तों यहाँ पर dolby autumn का support भी मिलता है इसके अलावा यहाँ पर high-race audio का support भी मिल जाता है तो और और यह सारा combination जब mixed up करता है तो जो output निकलता है यह बहुत ही बहतर निकलता है आप music सुन रहे हो या फिर movie देख रहे हो यह सारी चीज़े मिलके excellent sound effect provide करती है lens मिल जाता है फ्रेंट में आपको 16 megapixel का selfie shooter मिलता है कुछ features के बारे में बात करें तो night mode के साथ pro night mode का support मिलता है front and rear दोनों में ही आपको night mode का support मिल जाता है street mode photography manual और auto zoom का option मिलता है only आपको object पे tap करना है यहाँ पे directly यह zoom कर देता है ultra steady और auto zoom का option मिल जाता है साथ ही में 720p 60fps 1080p 60fps और 4k 30fps का max to max option मिलता है various filters यहाँ पे आपको मिल जाते है front में आपको study का option मिलता है और 720p 120p पे आप video record कर सकते हो max to max 10x zoom आप वीडियो में कर सकते हो watermark यहाँ पे photo में नया मिल जाता है custom में जाके आप इसे set कर सकते हो only planet 20x zoom यहाँ पे max to max मिलता है इनेंस का option मिलता है front में auto sdr का option मिल जाता है फोटो है आप क्लिक करोगे तो इस तरह का आपको watermark देखने को मिलेगा यहाँ पे पोटेट में डायनमिक भूके भूके प्लायल पोटेट और विविट फिल्टर को एड़ किया गया फ्रेंट एर दोनों में ही blur adjustment का option आपको मिलता है 100 Megapixel का यहाँ पे dedicated mode मिलता है अगर 100 Megapixel में हम पास से यहाँ पे photo कीचे तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो details है इसमें 14 MB तक photo आती है max to max 50 MB तक यहाँ पे photo मिल जाती है यहाँ पे आपको multiple photo का option मिल जाता है अगर more के option में जाता है तो pro mode, panorama mode, slow motion, time lapse, tool video, long exposure, starry mode, crew portrait और तिल से पॉले option मिलता है, long exposure में आप night photography कर सकते हो, tool mode video कुछ इस तरह से record कर सकते हो और यहाँ पे slow motion video के लिए 110MP, 1080p वाला option ही मिलता है, front में slow motion option अवलेबल नहीं है, maybe audio update के तुरू आ जाए, यहाँ पे कुछ live photography, rare camera से काफी detailing की साथ photo मिलती है and front में आप देख सकते हो, काफी अच्छे से यह photo ले लेता है, यहाँ पे 2X luceless zoom का option मिलता है चलिए फड़ापट से और भी कुछ samples, video samples, photo samples देखते हैं हके नचे से चोफ तर बड़लेबल नहीं है 1718 मैं भापट में आपके साथ आपके नहीं हो, फड़ में आपके साथ आपके यहाँ आपके साथ आपके साथ बात करें 5G नेटवर्क की तो इस मोबाइल में 9 5G बेंड का सपोर्ट मिलता है इंडिया में ये इतने भी से नेटवर्क है सब भी को ये सपोर्ट करता है यहां पर जियो की सीम एवलेबल है और हमारे यहां 5G नेटवर्क है इसलिए नीचे के दो आप्शन आपको दिख रहे हैं यह इंटियर में है और आउटर में हमने चेक किया है यहां पर देख सकते हैं डाउनलोडिंग स्पीड 690 Mbps और अप्लोडिंग 106 Mbps के आती है यहां पर लोकल में थोड़ा सा इसू है यहां पर इसकी स्पीड और भी ज्यादा हो सकती है इसके अलावा इस मोबाइल में एंटि नायरे मैट्रेक्स 2.0 टेकनलोजी उसकी यह जिससे सिग्राइल स्टेबल मिलते हैं और नेटवर्क की जो स्पीड है काफी अच्छी मिलती है इस मोबाइल के साथ हमने कुछ टेस्ट किया है जैसे कि आई तो बेंचमार्क की स्कोर आप देख सकते हो 528,000 के असपास आता है डेमेंशिटी 7050 काफी कैपेबल पोसे सरे गेमिंग मिल्टिटास की काफी अच्छे तरीके से का सकता है इसका सार वेल्यू अगर हम चेक करें तो यहाँ पे हैट सार वेल्यू 1.446, बॉड़ी सार वेल्यू 0.532 आता है जो कि इंडिया के साथ से सेफ है 0.111 का सपोर्ट मिलता है नेच्ट फिलिक्स अमेजन जैसे वीडियो आप हाई कोलेटे में देख सकते हो एर इसमें Cam2 API का सपोर्ट भी मिल जाता है जी केम आप इजली तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं रिगार्डिंग जी केम चल दी हम चैनल पे लेके आएंगे यहाँ पे हमने गोस्ट अच इस्यू को भी चेक किया है कोई भी multi touch, ghost touch issue इस मोबाइल में नहीं मिरा इसका touch काफी आज़ा तरह के से work करता है और सारे जरूष सेंसर जो कि एक premium मोबाइल में होने चाहिए यह सारे जरूष सेंसर इस मोबाइल में मिल जाते हैं अधर फिचर्स के बारें बार्त करें तो इस मोबाइल में LPDDR4X RAM का सपोर्ट मिलता है Bluetooth 5.2 का सपोर्ट मिलता है Storage type UFS 3.1 है इस मोबाइल के जो trust sampling rate है वो 360 Hz के असपास है इस मोबाइल में 2 major update और 3 year तक security page update मिलते रहेंगे इस मोबाइल में Realme ने desk memory engine feature को introduce करा है जो कि internally work करता है अगर आप multi application switching कर रहे हो and dust poop rating के साथ यह mobile आता है अब बात कर रहेते हैं बीजे में PUBG Gaming की इस mobile में Game Space का latest version 5.1 का support मिलता है जिसमें call blocker, network optimization और voice changer वाले special feature मिल जाते है यहाँ पर अगर हम graphics के बारे में बात करें तो smooth के साथ extreme का option मिलता है balance के साथ ultra, HD के साथ ultra, HDR के साथ ultra और ultra HD का option unavailable है काफी अच्छे आप पर option मिल जाते है smooth के साथ extreme इसका gyro कैसा work करता है कोई leg frame drop या heating issue तो नहीं है इसका full battery draining के साथ gaming review वीडियो बहुत जल्दी चैनल पर बलोवने वाला है चेक आउट जरू से करेगा तो ही दोस्तों इस वीडियो में हमने सारी जानकर ही collect किया अगर कोई doubt कोई question इस mobile के regarding आपका थोड़ा सा भी है तो आप comment section में बिल्कुल समय पूछ लिएजएगा हम सारी कुछ चीजों का answer आपको देने के लिए तयार है यहां पे दोस्तों काफी अच्छा आपको performance मिल जाता है 7050, Temen City, 7050 काफी अच्छा यहां पे performance देता है gaming वगेर हमने करी है और battery backup भी आपको इस mobile में काफी अच्छा मिल जाता है charging speed तो बहुत जादा fast है इसका charging test भी हमने किया है channel पे check out करेगा और all 47 minute में यह mobile fully charge हो जाता है mobile में आपको decent quality का display मिलता है और super decent quality का design मिलता है यहां पे सारी कुछ चीज़े मुझे सही लगी है बट एक चीज़ यहां पे अगर मैं बोलू तो यहां पे आपको 100 Megapixel का पीछे वाइस camera मिलता है अगर ultra wide camera realme provide कर देती तो काफी benefit मिलता क्योंकि ultra wide camera काफी ज़्यादा useful हो जाता है यहां पे इस device के price के बारे में बात करें तो अब इस price का यहां पे मुझे कुछ भी पता नहीं है बट mobile के तीन variant market में available होने वाले हैं 8128GB, 8256GB और 12256GB अगर इसका base variant 8128GB 20-21,000 रुपए में आ जाता है offer के साथ तो यह काफी बड़ा टकर mobile देगा market में available इस price segment की curve device के जो भी price होगा इसका description box में आपको सारी details मिल जाएगी check out जरू से करेगा और कोई doubt इस mobile के regarding आपके है तो comment section में पूछ लीजेगा और upcoming बहुत सारी वीडियो से इस device के regarding मिलते रहेंगे आपको किसी device के साथ इसका comparison चाहिए या फेसल इस device का कोई वीडियो चाहिए तो comment section में जरू से बताएगा इस device का camera review बहुत जल्दी channel पर ले बले होन वाला है check out जरू से करेगा फिलाल दूस्तों इस video में इतना है मिलते है